हाई गाईज वेलकम बैक टो और चैनल डीयम नौलेज आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा फ्लाइट मोड में इंटरनेट कैसे चलाते हैं यानि कि आपके पास कोई भी कॉल नहीं आएगी बर जो आपका इंटरनेट है वो नॉर्मली जिस तरीके से वर्क करता है उस के पास कोई भी कॉल नहीं आएगी तो अगर आपको वीडियो पसंद आए तो वीडियो को एक लाइक जरूर करिएगा चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजे ताकि फ्यूचर में ऐसी इंटरस्टिंग और हेलफुल वीडियो आपको मिलती रहें तो चली वीडियो स्टार्ट करते हैं कोई भी बंदा फ्लाइट मोड में इंटरनेट इसलिए यूश करना चाहता है ताकि उसके पास कोई कॉल ना है और जो भी वो इंटरनेट पर करना चाहता है वो असानी से बीना किसी रोप्टोप के कर सके तो यहां पर एक एप है जो इंडिरे को देख लीजिए आपको यही एप इंस्टॉल करना है अगर आपको यह एप नहीं मिलती है तो नीचे आप वाट्सप नंबर मेरा देख सकते हो आप उस पर मुझे कॉंटक्ट कर सकते हो मैं इसका डारेक्ट लिंक आपको दे दूंगा तो आप इंस्टॉल करने एक बास इ अब इस-गाए मैं एपिश्पर क्लिक करते रहना ऐना है और लास्ट मिन आपको इस तरीके का करेक्ट का टिक मुक्र कर देना है और इससे ओन कर देना है और करने के बाद यहाँ पर देखी लिखा गया है tap to expand आपको इस पर क्लिक करना है इस तरीके का interface आपको देखने को मिलेगा तो यहाँ पर जितने भी side में आपको option दिख रहे हैं सभी option आपको on कर देना है कुछ इस तरीके से अब अगर कोई ऐसा है जिसकी call आप block नहीं करना चाहते हो तो simply आपको white list पर click करना है white list पर click करने के बाद यहां पर plus का नीशे option दिखेगा इस पर click करके आप insert contact पर click करके अपने phone से उसका contact ले सकते हो या फिर direct प्लस पर click करोगे तो custom option आएगा इस पर click करके यहां पर आप internet number पर click करके उसका number type करके simply ok कर दो तो वो बनता है जब भी आपको call करेग तो simply आपको इस app को open करना है यहां पर देखिए इस तरीके से आप इस app को open करिएगा आप उपन करने के बाद simply जो on आपने किया है simply इस पर click करके off कर दीजिए सब कुछ normal हो जाएगा जिस तरीके से पहले call आते थी उसी तरीके से अब भी आपको call आना start हो जाएगी तो कैसी लगी वीडियो कमेंट करके जरूर बताएगा अगर आपको वीडियो पसंद आतो वीडियो को लाइक जरूर करिएगा शेर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ और चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि future में इसी interesting वीडियो आपको मिलती रहे है मैं मिलता आप से नेक्स वीडियो में गुद्बाइ